ईरान के किरमैन शहर में बुधवार को दो धमाकों में 103 लोग मारे गए 141 लोग घायल हुए। यह धमाका रेवोल्यूशनरी गार्ड्स के पूर्व जनरल कासिम सुलेमानी के मकबरे पर हुए। देश में गुरुवार को राष्ट्रीय शोक घोषित किया गया है। बुधवार को कासिम सुलेमानी की मौत की चौथी बरसी थी। सुलेमानी को 2020 में अमेरिका और इसराइल ने बगदाद में एक मिसाइल अटैक में मार गिराया था। सूत्रों की माने तो बुधवार को पहला धमाका एक सूटकेस में रखे गए बम से हुआ। इसे इसे रिमोट से ब्लास्ट किया गया। दूसरे धमाके के बारे में तस्वीर साफ नहीं है। जब सिक्योरिटी फोर्स मौके पर पहुंची तो भीड़ में यह धमाका हुआ। यह फिदायीन हमला भी हो सकता है और रिमोट से किया गया दूसरा ब्लास्ट भी।